सुन गंगा, अब यहाँ पर कोई भी नहीं है, तू जल्दी जल्दी घास खाले, जब तक मैं यहाँ पर ज्ञान रखता हूँ, तूने पिछले तीन दिन से कुछ नहीं खाया है, कोन है वाँ पर, रुको अरे ओ, तेरे समझ नहीं आती है क्या, तुझे किती बार मना किया है, कि अपनी ये गाय लेकर, मेरी जमीन पर चराने मत आय कर, मगर तेरे समझ में नहीं आती है क्या, पिछले तीन चार दिन से, तू रोज बच कर जा रहा है नहीं नहीं मेरा यकिन करिये, मैं पिछले तेन दिन से यहां नहीं आया हूँ, मैं तो केवल आज पहली बार ही आया हूँ, मेरा यकिन करिये, आज केवल ये गंगा के बदोलत ही, हम दो समय का खाना खा पा रहे हैं, अगर ये घांस नहीं खाएगी, तो दूट केसे देगी हाँ हाँ मैं वादा करता हूँ कि आज की बात हम दोनों तुमारे खेत पर कभी नहीं आएंगे घृपया करके इस बार हमें छोड़ दो अभी गंगा ने तो घास का एक दिन का भी नहीं खाया क्यों गंगा ठीक है तो मैं तुमें इस बार छोड़ देता हूँ हाँ मगर ध्यान रहे अगर आज की बात तुझे और तेरी ये गाय को मैंने अपने खेत या खेत के आज पास भी देखा ना तो मैं तुम दोनों को गाउं के जमिदार के पास लेकर जाऊंगा चलो भागो यहां से चलो अभी तक वो गंगा को लेकर नहीं लोटे वो कोई संकट में तो नहीं है मेरा तो ये सोच कर ही मन उच्छा ले खा रहा है पता नहीं वो दोनों कब आएंगे हे भगवान रक्षा करना पता नहीं गंगा आज तेरी किस्मत में क्या लिखा है आज से पूरे तीन दिन हो गए है तूने कुछ नहीं खाया है आज आपको और गंगा को लोटने में इतना समय क्यों हो गया और आज तो गंगा को अच्छे से चरा कर लाए हो ना भग्यवान आज भी गंगा को खास का एक तिन का भी नसीब नहीं हुआ मगर क्यों गोरी आज खेत के मालिक ने मुझे और गंगा को खेत में पकड़ लिया था और गोरी उसने कहा है अगर तू और ये तेरी गाय मुझे मेरे खेत के आसपास कहीं भी दिखी तो मैं तुम दोनों को पकड़ कर सीधा गाओं के मुख्या के पास लेकर जाओंगा इसका मतलब आज भी अपनी गंगा भूखी है इससे अच्छा तो आप गंगा को जंगल की ओर ही ले जाते अरे भाग्यवान अब तो जंगल में भी नहीं जा सकते आज कल जंगल में गाय भेश चराने के लिए राजा जी को कंड देना पड़ रहा है हमारे पास तो खाने जित्ते भी पेशे नहीं है तो फिर हम ऐसे में कंड कांसे देंगे मगर भाग्यवान ऐसे में हम अपना और गंगा का बुजारा केसे करेंगे चलो अपना तो छोड़ो मगर गंगा का क्या होगा मगर हम गंगा को ऐसे भूखे पेट भी तो बिल्कुल नहीं रख सकते हैं इससे अच्छा है आप आज बाजार जाकर गंगा को बेच आओ गोरी ये तुम क्या कह रही हो गंगा को बेच आओ गंगा को पिता जी ने बड़े प्यार से बड़ा किया है और हम इसे केसे दूर कर सकते हैं नहीं नहीं भाग्यवान नहीं हम गंगा को हमसे दूर नहीं करेंगे हम गंगा को नहीं बेचेंगे मेरा भी गंगा को हमसे दूर करने का मन नहीं है पर हम क्या कर सकते हैं गंगा ने पिछले चार दिनों से कुछ नहीं खाया है अगर इसे कुछ हो गया, तो हमारे पास इतने भी पैसे नहीं है कि गंगा का हम इलाज करवा सके तो गंगा को कुछ हो, उससे पहले तुम इसे बाजार जाकर किसी अच्छे से इनसान को बेचाओ, जो इसकी अच्छे से सेवा करे चल गंगा, तेरे नसीम में हमसे दूर होना ही लिखाओगा, चल चल गंगा, तुझसे दूर होने का मन मेरा बिलकुल भी नहीं है मगर मैं क्या कर सकता हूँ, हम तेरी देख रेक ठीक से नहीं कर पा रहे हैं, अब कल से तो तुझे ठीक से खाना मिलेगा बस यही मेरे लिए खुशी की बात है, चल गंगा चल, गंगा जल्ली चल, वरना बजार उठ जाएगा क्या बात है बेटा, ये गाय को तुम जबर ज़स्ती कहां लेकर जा रहे हो, बस बाबा यहीं पास के बचार में जा रहा हूँ अरे बेटा, तुम इस गाय को बचार में क्यों लेकर जा रहे हो, बाबा वो इसे में बचार में बेचने जा रहा हूँ मगर तुम इस गाय को क्यों बेच रहे हो, ये तो को बढ़िया गाय दिखती है अब क्या बताओं बाबा आपको अभी हमारे हालात कुछ ठीक नहीं है और अब तो जंगल पर भी राजा ने अपना कन लगा दिया है जिस कारण गंगा का खाना बंध हो गया है बस इसलिए गंगा को मैं बजार में बेच रहा हूँ अरे बेटा तुम एक काम करो तुम अपनी गंगा को मुझे दे दो मैं गंगा का कुप बढ़िया खयाल रखूँगा मैं गंगा को भर पेट खिलाऊंगा मगर बेटा इसे खरीदने लाइक पेसे तो मेरे पस नहीं है नहीं नहीं बाबा मुझे आप से पेसे नहीं चाहिए केवल आप तो मेरी गंगा का बढ़िया से ध्यान रखना और इसे भर पेट खाने को देना मगर बेटा मैं तुम्हें बिगर कुछ दिये तु ये गंगा को नहीं ले सकता इसके बदले मैं तुम्हें ये गंबला देता हूं बेटा मगर बाबा मैं इस गंबले का क्या करूँगा कुछ नहीं बेटा कुछ नहीं केवल तुम तो इसे कहीं पर भी लगा देना ये पोधा बड़े होकर तुम्हें खुब मीठे मीठे फल देगा बेटा ठीक है बाबा आप तो केवल बस मेरी गंबला का ठीक से ख्याल रखना गंबला आज से तु इन बाबा के साथ रहेगी इन्हें ज़्यादा परशान मत करना और ये तुझे जो भी दे खाने को वो खा लेना तुम गंगा को छोड़ कर आ गए देखो जी गंगा के जाने के बाद अपना घर आंगन कैसा सुना सुना हो गया तुम ठीक के रही हो मुझे मेरी गंगा की बहुत यादा रही है आज अपने गरीबी के कारण गंगा को हमसे दूर होना पड़ा इतना दिल छोटा नहीं करते अब क्या कर सकते हैं हमने जो भी करा गंगा की भलाई के लिए ही किया सुनते हो गंगा को बेच कर तुम्हें कितने पैसे मिले क्या ये गंगा मिला अगर तुम्हें कुछ पैसे मिलते तो हम दोनों कुछ खा लेते मगर इस गमले का हम क्या करेंगे आज मकान मालिक आया था और कहा कि अगर कल तक किराया नहीं मिला तो हमें ये घर खाली करना होगा बाग्यवान मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा ये हमारे कैसे दिन आ गए पहले तो हमें हमारी कंगा छोड़ कर चली गई और अब हमें भी इस घर को छोड़ कर जाना होगा अरे सुनिये तुम्हारे ज्यादा दुखी होने के कारण हमारी गरीबी दूर नहीं होगी तुम्हारा ये पोधा मुर्जा रहा है तुम इसे कहीं लगा दो मगर भाग्यवान अब इस पोधे को यहां लगाने से क्या फायता वेसे भी हमें कल इस घर को छोड़ना होगा वो तो तुम्हारी बात सही है मगर इसमें इस पोधे की क्या गलती है ज्यादा समय तक यह ऐसा रहेगा तो ये यूँ भी मुर्जा जाएगा आप तो इसे जाकर ये अपनी गंगा के बदले में मिला है न तो जहां अपनी गंगा रहती थी वहीं इस पोधे को जाकर आप लगा दो ठीक भाग्यवान तुम केती हो तो जाकर लगा कर आता हूँ अरे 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 ये क्या है मैं क्या देख रहा हूँ मुझे तो अपनी आखो पर विश्वासी नहीं होता अरे सुनती हो भाग्यवान जल्ली भार आओ इतने जोर जोर से क्यों चिला रहे हो देखो भाग्यवान कल का छोटा सा पोधा आज सोने तो बन गया है तो भी कितना बड़ा ये क्या देख रही हूँ मुझे तो अपनी आखो पर भरोसा ही नहीं हो रहा सोने का पोधा मुझे तो अपनी आखो पर विश्वासी नहीं होता अरे बेटा कल मैंने तुमारी गंगा को खुब सारा खाने को दिया मगर इसने तो कुछ नहीं खाया बेटा राद भर इसकी आखों से आशो टपक रहे थे बेटा तुम अपनी गंगा को वापस ले लो देखो भाग्यवान अब अपनी गंगा भी हमारे पास आ गई है अरे बाबा आपका दिया हुआ पोधा जैसे ही मैंने यहां पर लगाया और सुबे आ कर देखा तो वो सोने का बन गया है बाबा बाबा आप कोई साधारन मनुष नहीं हो सकते हो आप कोन हो बाबा क्या सोने का पोधा नहीं बेटा नहीं मैंने तो तुम्हें केवल एक साधारन सा पोधा दिया था हाँ मगर जो भी उस पोधे को जमीन में लगाता है फिर अगले दिन वो पोधा उस मनुष के करमों के हिसाब से अपना रूप धारन कर लेता है बेटा अरे बेटा तुमारे करम और तुमारा मन साफ है जिस कारण ही तो यह पोधे ने सोने का रूप लिया देखा बाग्यवान मैंने तुम से कहा था ना कि उपर वाले ने ही बुड़े बाबा का रूप लिया और उन्होंने मुझे यह सोने का पोधा दान में दिया